नमस्कार प्रियजनों, आप देखें cuet Pathshala, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट है, आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है। BHU का काउंसलिंग यूजी का ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका था, उसके लिए एक नई डेट फिर से आने वाली है, उसके लिए मैं वीडियो बना दूंगा। अभी आप इस वीडियो में देख रहे हो कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय ने यूजी प्रोग्राम के लिए आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर दिया है और आज इस वीडियो में हम लोग ये जानेंगे कि रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से हैं और वो महत्वपूर्ण पॉइंट्स कौन से हैं जो आपको दिमाग में रख के ही आपको रजिस्ट्रेशन करना है। ठीक है, सबसे पहले आप ये देखो कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो यही है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, इस लिंक के थ्रू आप डायरेक्टली इस वेबसाइट को ओपन कर सकोगे। आपको ऊपर ही दिख जाएगा एकदम बारकोड में ही रन करते हुए एडमिशन CUET UG 2023। आप इस पर क्लिक करोगे, जैसे ही आप क्लिक करोगे कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड देखने को मिलेगा, जहां पे आपका UG registration लिंक भी देखो यहाँ पे है। ठीक है, यहाँ पे आपका प्रेस रिलीज भी है, इट मीन्स कि बहुत सारा डिटेलिंग इसमें दिया होगा। उसके बाद आपका एक है academic bank of credits, ID कैसे जनरेट करना है, उसका लिंक कैसे डालना है, ये भी यहाँ पे दिया हुआ है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी दिया हुआ है यूजी प्रोग्राम के लिए। तो हम लोग सबसे पहले इसका पहला ओपन करते हैं, ठीक है, प्रेस रिलीज, जिससे हम लोग को पता चल सके कि इसका लास्ट डेट कब है और कौन-कौन से महत्वपूर्ण पॉइंट हम लोग को जानने हैं। यहाँ पे 12 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, और 28 जुलाई तक इसकी डेट रखी गई है। उसके बाद यहाँ पे पैसे की बात करें तो नॉन रिफंडेबल मनी है जो कि 300 रुपये है, ठीक है, ओबीसी, जनरल एंड ईडब्ल्यूएस के लिए, और 150 रुपये बाकी एसटी एससी पीएच वालों के लिए। यहाँ पे एक पॉइंट मुझे जो आपको बतानी है वो ये दिख रहा है कि आवेदक के सभी विवरण जैसे जन्मतिथि, जेंडर, कास्ट और बाकी एजुकेशनल जो भी आपके रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो सीयूईटी के फॉर्म के अनुसार ही होना चाहिए। मतलब सीयूईटी में आपने जो चीज़ें डाली, ऐसा नहीं कि वहाँ पे आपने, अ, जन्मतिथि कुछ और डाल दिया, अभी कुछ और, वहाँ पे आपने जेंडर कुछ और डाला, अभी जेंडर चेंज कर दिया, आप वहाँ पे कास्ट जनरल डाल दिया था, अब आप ओबीसी डाल रहे हो, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। उसके बाद ये बोल रहे हैं कि आपका सिग्नेचर होना चाहिए, आपका फोटो और 10वीं 12वीं का मार्कशीट और बाकी एकेडमिक डॉक्यूमेंट का, जैसे आपका इनकम, कास्ट और माइग्रेशन, इन सभी का पीडीएफ या जे-, जेपीजी आपको बना के तैयार करना है और वही आपको फॉर्म में डालना है। अब फॉर्म भरना कैसे, इस पे हम लोग आ जाते हैं। आप जैसे ही होम पेज पे जाते हो आप देखते हो कि यहाँ पे लिखा हुआ है क्लिक टू विजिट, यहाँ पे लिंक दिया हुआ है और उस लिंक के पहले हम लोग आपको कुछ चीज़ें बताना चाहेंगे, जैसे कि आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लो यहाँ से, ठीक है। उसके बाद जो आपके फ्रिक्वेंटली प्रॉब्लम्स है वो हाँ इस क्वेश्चन के थ्रू जान सकते हो, इन्होंने क्वेश्चन आंसर में डाल के रखा हुआ है।
और उसके बाद हम लोग लिंक को क्लिक करके अपना फॉर्म भरना शुरू करेंगे। तो लिंक पे क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करते हो यहाँ पे दो ऑप्शन आता है, रजिस्टर एंड लॉगिन। हम लोग रजिस्टर पर जाएंगे क्योंकि हम लोग का न्यू रजिस्ट्रेशन है, ठीक है। लॉगिन उनको करना है जो एक बार कर चुके होंगे। यहाँ पे आपको सीयूटी का एप्लीकेशन और यहाँ पे आपको उसका रोल नंबर, उसके बाद एप्लीकेशन जो भी एप्लीकेंट है उसका फुल नेम, फिर डेट ऑफ बर्थ, फिर उसका जेंडर, फिर email ID, mobile number, father mother name, guardians name, guardians mobile number, religion, ठीक है, कोर्स अप्लाइड फॉर, यहाँ पे कोर्स, फिर यहाँ पे ईयर, यहाँ पे पासिंग, फिर यहाँ पे आपका बारहवीं उसका रोल नंबर, उसके बाद आपका बारहवीं के पैरेलल अगर आपका कोई एग्जाम रहा हो, सपोज कुछ लोग डिप्लोमा वगैरह कर लेते हैं थ्री इयर्स वाला, तो वो होगा तो वो डाल दोगे। नेशनैलिटी इंडियन, मदर टंग जो आप जिस भी लैंग्वेज आपका जो है वो डालोगे, आधार कार्ड अपना डालोगे, उसके बाद आप कैटेगरी, सब कैटेगरी, ठीक है, फिजिकल चैलेंज हो एस या नो में कर देना। यहाँ पे एकेडमिक बैंक क्रेडिट जो आईडी है वो यहाँ पे डालोगे आप, और वो कैसे बनाना है मैं आपको वो भी बता देता हूँ। फी अमाउंट जो है, ठीक है, उसके बाद स्पोर्ट्स कोटा ले रहे हो कि नहीं ले रहे हो यहाँ पे कर देना, ठीक है। उसके बाद माइनॉरिटी में आते हो कि नहीं आते हो, ये सब चीज़ें ध्यान देना, जो लोग आएंगे वही सब क्लिक करना, सबके लिए नहीं है सब। फिर करंट एड्रेस डाल देना, डिस्ट्रिक्ट डाल देना, स्टेट डाल देना, पिन कोड डाल देना, परमानेंट एड्रेस डाल देना, और ये सब चीज़ करने के बाद यहाँ पे क्लिक करना, एस क्लिक करने के बाद नेक्स्ट कर देना, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं आगे का प्रोसीजर जो है वो आपके आप, अपने आप दिखने लगेगा। मुझे कमेंट करके बताना, तो हम आपको बाकी का स्टेप बाय स्टेप वीडियो भी दे देंगे। हम आपको यहाँ पे एकेडमिक बैंक क्रेडिट क्रिएट करना बता देते हैं। यहाँ पे देखो इन्होंने बता रखा है कि आपको जाना है W W dot A B C dot government dot in पे, ठीक है। My account पे टैप करना, okay, on the right hand आप जो पेज है उसके स्टूडेंट पे क्लिक करना है, उसका डिजी लॉकर, ठीक है, यूज अपना जो भी ओ टी पी वगैरह आएगा वो डाल के, ठीक है। और ये करने के बाद यहाँ पे पूरा ये जो प्रोसीजर है आप इसको अच्छे से पढ़ लो, और ये प्रोसीजर फॉलो करने के बाद आपको यूट्यूब पे भी इसका वीडियो मिल जाएगा कैसे आपको ये ओपन करना है, ठीक है। बाकी ये अच्छे से पढ़ के और इलाहाबाद देखो विश्वविद्यालय इन द इंस्टीट्यूशनल नेम में क्लिक टू इलाहाबाद विश्वविद्यालय, drop down the list, click, okay, box check, ऐसे करके आप मुझे बताओगे तो हम इसका एक किसी बच्चे का डाउनलोड करके दिखा देंगे, ठीक है। और वही जाके वहाँ पे डालना रहेगा। देखो यहाँ पे आईडी है ना, ए बी डी I D ये रहा, ठीक है, इस आईडी को ले जाके वहाँ पे डालना है, क्योंकि हर बच्चे का यहाँ पे पर्सनली गवर्नमेंट के पास क्रिएटेड होता है। आप अगर क्रिएट कर लेते हो तो उनके पास रहता है, तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय चाहता है कि हम वहीं से रेफरेंस ले लें, इसलिए वो ऐसा कर रहे हैं। तो होपफुली अभी के लिए अपडेट ये था कि आपका जो UG Registeration वो स्टार्ट हो रहा है। इसके बाद वाले वीडियो में हम लोग स्टेप बाय स्टेप वीडियो आपको दे रहे हैं, उसी के अकॉर्डिंग आप फॉर्म भरोगे, कोई भी जल्दबाजी मत करना। अभी कल से स्टार्ट हुआ है, अभी अट्ठाईस तारीख तक डेट है, हम लोग आज के दो दिन बाद फॉर्म भरेंगे, ठीक है। अभी कोई नहीं भरेगा, हम लोग फॉर्म भरेंगे। आज की जो डेट है एक मिनट में देख लेता हूँ, आज है थर्टीन ऑफ जुलाई, हम लोग पंद्रह जुलाई को फॉर्म भरेंगे, ठीक है। सभी लोग अभी दिमाग में बैठा लो कि पंद्रह जुलाई को भरा जाएगा, क्योंकि अभी वेबसाइट स्लो भी रहता है, कभी-कभी कुछ जो होता है ना, जैसे इसमें कुछ डिटेलिंग चेंज भी कर देते हैं, उन्हें लगता है कि नहीं इसकी रिक्वायरमेंट चेंज भी कर देते हैं, तो जल्दबाजी करने से कोई फ़ायदा नहीं है, आप इंतज़ार कर लो, हम लोग जो है इसको भरेंगे कल, मुस्कुराते पंद्रह तारीख को। मुस्कुराते रहिए, बहुत सारी शुभकामनाएं। इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और कोई कमेंट प्रॉब्लम हो तो कमेंट करिए। हमारे यहाँ सेशन स्टार्ट हो गया है दो हज़ार चौबीस के लिए, आप ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में नंबर है। ओके, मुस्कुराते रहिए।